Hi everyone, welcome to Dear Coding. आज मैं आपको बताऊंगी code blocks का latest version Windows operating system में कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करें। सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है। मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रही हूँ। फिर आपको सर्च बार में सर्च करना है code blocks. Code blocks type कर देने के बाद आपको एंटर प्रेस करना है। फिर यहाँ first link code blocks dot org पर क्लिक करना है। यह code blocks की ऑफिशियल साइट है। यहाँ आपको राइट साइड में मेनू में थर्ड नंबर पर डाउनलोड्स पर क्लिक करना है। फिर डाउनलोड्स के अंदर डाउनलोड द बाइनरी रिलीज पर क्लिक करना है। फिर स्क्रॉल डाउन करना है। बाइनरी रिलीजेज में अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से डिफरेंट सेटअप पैकेज का लिंक दिया हुआ है, जैसे Windows, Linux, Mac operating system. हमें Windows वाले लिंक पर क्लिक करना है। ये सारे लिंक्स Windows ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए दिए गए हैं। लाइनक्स और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। माइक्रोसॉफ्ट Windows में कई सारे लिंक्स दिए गए हैं। एडमिनिस्ट्रेटर और नॉन एडमिनिस्ट्रेटर फाइल्स हैं, जिप फाइल्स भी हैं, 32 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है या फिर 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है। इस तरह से अलग अलग लिंक्स दिए गए हैं। हमें यहाँ पर fourth one code blocks 20.03 MinGW setup dot E X E download करना है। कई सारे न्यू कमर्स गलती से code blocks 20.03 setup dot E X E file download कर लेते हैं। इससे उनके सिस्टम में सिर्फ codeblocks IDE install होता है, gcc compiler उनके सिस्टम में डाउनलोड नहीं हो पाता। इससे वो codeblocks में सी या C++ प्रोग्राम्स लिख तो पाते हैं पर उनको रन नहीं कर पाते, क्योंकि कंपाइलर न होने की वजह से वो प्रोग्राम्स कंपाइल नहीं होते। आपको ये गलती नहीं करना है। आपको ये फोर्थ वाला code blocks जिसमें MinGW compiler भी है, यह डाउनलोड करना है। यह 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है। अगर आपका 32 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आपको यह लास्ट सेकंड वाला MinGW 32 bit setup package download करना है। जिन सेटअप पर 32 बिट नहीं लिखा हुआ, इसका मतलब वो 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है। डाउनलोड करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, फॉसहब और सोर्सफोर्ज डॉट नेट। दोनों में से आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैं लेट से फॉसहब से डाउनलोड करती हूँ, तो मैं यहाँ फोर्थ सेटअप के आगे फॉसहब लिंक पर क्लिक करूँगी। अब ये हमसे पूछ रहा है कि आपको सेटअप पैकेज अपने सिस्टम में कहाँ डाउनलोड करना है। लेट से मैं डाउनलोड्स फोल्डर में डाउनलोड कर रही हूँ। लोकेशन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ सेव बटन पर क्लिक करना है और सेटअप पैकेज यहाँ बॉटम में डाउनलोड हो रहा है। कुछ सेकंड्स ले सकता है, ये 145 MB का है। Code blocks 20.03 with MinGW setup 464 bit Windows operating system हमारे सिस्टम में डाउनलोड हो चुका है। अब हमें यहाँ राइट साइड में अपवर्ड एरो पर क्लिक करना है।
उसके बाद शो इन फोल्डर पर क्लिक करना है। इससे यह सेटअप पैकेज फाइल एक्सप्लोरर में ओपन हो गया। अब हम इस सेटअप पर डबल क्लिक करके इसको रन कर सकते हैं, या फिर हम इस पर राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर सकते हैं। याद है ना आपको code blocks की वेबसाइट पर नॉन एडमिनिस्ट्रेटर के लिए भी सेटअप पैकेज लिंक दिया गया था। तो अभी हम इस रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करेंगे। एडमिनिस्ट्रेटर परमिशन देने के लिए यहाँ येस पर क्लिक करेंगे। Code block setup window open हो गया है। इस सेटअप की हेल्प से code blocks IDE with MinGW compiler हमारे सिस्टम में इंस्टॉल करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करें। यह लाइसेंस एग्रीमेंट है। I agree. यहाँ पर इन सभी चेक बॉक्सेस पर टिक लगा होना चाहिए। इसमें हमारा MinGW compiler भी इंक्लूडेड है। इस डेस्टिनेशन फोल्डर में code blocks इंस्टॉल होगा। आप चाहे तो इसको चेंज कर सकते हैं यहाँ ब्राउज बटन पर क्लिक करके। डिफ़ॉल्ट लोकेशन है C program files code blocks. मैं यही रखूँगी और 531.5 MB स्पेस की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आपके सिस्टम में अवेलेबल होगा ही। तो अब हम इस इंस्टॉल बटन पर क्लिक करेंगे और code blocks हमारे सिस्टम में इंस्टॉल हो रहा है। सभी कंपोनेंट्स, प्लगइन्स, टूल्स इंस्टॉल हो रहे हैं। यहाँ डेस्कटॉप पर code blocks का शॉर्टकट भी क्रिएट हो गया है। code blocks हमारे सिस्टम में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। Do you want to run code blocks now? क्या आप code blocks को अभी लॉन्च करना चाहते हैं? नहीं, अभी हम नो पर क्लिक करेंगे क्योंकि code blocks को ओपन करने से पहले हम MinGW installation location path environment variable में ऐड करेंगे। यानी MinGW जिस लोकेशन पर इंस्टॉल हुआ है वह लोकेशन पाथ एनवायरनमेंट वेरिएबल में ऐड करेंगे। No, next, finish. Environment variable में पाथ ऐड करने से हम C, C++ और दूसरे टूल सेट्स को अपने फाइल सिस्टम में किसी भी फोल्डर से यूज़ कर पाएंगे। जैसे आप अपने कीबोर्ड पर विंडोज़ बटन प्रेस कीजिए, इसके बाद आप यहाँ सर्च बार में कमांड प्रॉम्प्ट सर्च कीजिए। आप सिंपली CMD लिखेंगे, ऊपर आपको कमांड प्रॉम्प्ट दिख जाएगा। आपको इस पर डबल क्लिक करना है और इसको ओपन कर लेना है। अब आपको यहाँ GCC space dash dash version type करना है और फिर एंटर प्रेस कर दीजिए। तो आपको यहाँ एरर मिलेगा, GCC is not recognized as an internal और एक्सटर्नल कमांड। पर जब हम GCC का पाथ ऐड कर देंगे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स में, तब हमें ये एरर नहीं मिलेगा। तो कमांड प्रॉम्प्ट को क्लोज करते हैं और फिर से एक बार विंडोज़ बटन प्रेस करते हैं अपने कीबोर्ड पर। अब हमें यहाँ सर्च बार में लिखना है ENV। इससे आपको ऊपर ही दिख जाएगा edit the system environment variables. आपको इस पर डबल क्लिक करना है।
इससे system properties dialog box open हो जाएगा। यहाँ नीचे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पाथ पर क्लिक करेंगे, फिर एडिट। अब हम code blocks के डेस्कटॉप शॉर्टकट आइकन पर राइट क्लिक करेंगे। इसके बाद ओपन फाइल लोकेशन पर क्लिक करेंगे। फिर MinGW फोल्डर में जाएंगे। इसके बाद बिन फोल्डर में जाना है। बिन फोल्डर के अंदर ही आपको GCC, G++ और बाकी सभी टूलसेट्स मिल जाएंगे। तो हम बिन फोल्डर का पाथ एनवायरनमेंट वेरिएबल में ऐड करेंगे। यहाँ फोल्डर का छोटा सा आइकन होगा, इस पर क्लिक करेंगे। इससे बिन फोल्डर का पाथ सेलेक्ट हो जाएगा। अब हमें इस पाथ पर राइट क्लिक करना है और इसको कॉपी कर लेना है। फिर फाइल एक्सप्लोरर को क्लोज कर देना है। अब यहाँ edit environment variable dialog box में न्यू बटन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर जो हमने अभी पाथ कॉपी किया है बिन फोल्डर का, उसको पेस्ट कर देना है। तो हम इस टेक्स्ट बॉक्स में राइट क्लिक करेंगे, इसके बाद paste, C program files, code blocks, MinGW bin. अब एंटर प्रेस कर देंगे। पाथ ऐड हो गया। अब नीचे सभी ओके पर क्लिक करना है। ओके, फिर से ओके और ये लास्ट ओके। अब हम फिर से कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करते हैं। C M D G C C space dash dash version, enter. अब आपको यहाँ GCC का वर्जन नज़र आएगा 8.1.0। अगर आपको GCC space dash dash version command देने पर GCC का वर्जन मिल जाता है, इसका मतलब आपने पाथ एनवायरनमेंट वेरिएबल सही से सेट कर लिया है। और अब आप C और C++ प्रोग्राम्स अपने फाइल सिस्टम में किसी भी फोल्डर से रन कर सकते हैं। अब कमांड प्रॉम्प्ट को क्लोज कर देते हैं और code blocks ओपन करते हैं। आइकन पर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने से ये ओपन नहीं हो रहा है, तो मैं इस पर राइट क्लिक करती हूँ और फिर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करती हूँ। यस, और code blocks अब ओपन हो रहा है। और आप यहाँ देख सकते हो G N U G C C compiler is detected. Okay कर देंगे। अभी ये पूछ रहा है कि क्या आप C, C plus plus source files के लिए code blocks को डिफ़ॉल्ट सेट करना चाहते हैं। No, leave everything as it is. अभी सब ऐसे ही रहने देते हैं। ओके पर क्लिक करेंगे। कुछ ऐसा code blocks का इंटरफेस है। अब मैं आपको code blocks में एक छोटा सा सी प्रोग्राम रन करके दिखाऊंगी। तो सी फाइल क्रिएट करने के लिए यहाँ फाइल मेनू पर क्लिक करना है। उसके बाद न्यू, फिर एम्प्टी फाइल, जिसका शॉर्टकट आप नोट कर सकते हैं control shift N. Let's click. तो एक न्यू अनटाइटल्ड फाइल यहाँ पर ओपन हो गई है। इस स्पेस में हम अपना सी प्रोग्राम ईजिली लिख सकते हैं। एक सिंपल सा हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम बनाते हैं सी में। Hash include Space open angle brackets S T D I O dot H close angle brackets enter int main curly braces printf hello world फिर return zero. Let's say hello world की जगह मैं लिखती हूँ हेलो डियर Coding. ठीक है, हमने कोड लिख लिया। अभी आप नोट करना कि सारे टेक्स्ट ब्लैक कलर के हैं। अब हम इस फाइल को सेव करेंगे। फाइल सेव फाइल, शॉर्टकट है कंट्रोल एस। फिर यहाँ से लोकेशन चूज़ कर लेंगे कहाँ पर हमें फ़ाइल को सेव करना है। लेट्स से मैं डॉक्यूमेंट्स फोल्डर में कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ एम्प्टी स्पेस पर राइट क्लिक करके एक न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे। न्यू फोल्डर, लेट्स से मैं इसका नाम रख देती हूँ सी प्रोग्राम्स। एंटर, एक बार फिर से एंटर। फाइल का नाम मैं रख देती हूँ first program dot C, first program dot C. फिर सेव। क्योंकि हमने फाइल को डॉट सी एक्सटेंशन से सेव किया तो हमारे कोड का कलर उस लैंग्वेज के अकॉर्डिंग चेंज हो गया। यहाँ पर सभी टेक्स्ट सब कलरफुल हो गए हैं। ऑल राइट, अब हम इस प्रोग्राम को रन करते हैं। रन करने के लिए यहाँ आपको ग्रीन कलर का ट्रायंगल शेप में एक बटन नज़र आ रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। पर इस पर क्लिक करने से एक पॉपअप आया, it seems that this file has not been built yet, do you want to build it now. Program को रन करने से पहले हमें इसको बिल्ड करना पड़ता है, तो हम यहाँ पर कैंसिल करेंगे। इस बार हम रन आइकन के बगल में जो सेटिंग्स आइकन है इस पर क्लिक करेंगे, इससे हमारा प्रोग्राम बिल्ड हो जाएगा। तो यहाँ क्लिक करो और अब हमारा प्रोग्राम बिल्ड हो गया है। अब हम रन आइकन पर क्लिक करेंगे और आउटपुट आ गया है हेलो डियर Coding. आप चाहे तो प्रोग्राम को एक ही साथ बिल्ड और रन कर सकते हैं इस बिल्ड एंड रन आइकन पर क्लिक करके। जैसे मैं यहाँ डियर Coding को हटाकर फिर से हेलो वर्ल्ड लिखती हूँ और अब इस बिल्ड एंड रन आइकन पर क्लिक करती हूँ और हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुली बिल्ड भी हो गया, रन भी हो गया और हमें आउटपुट मिला है हेलो वर्ल्ड। तो आपने देखा हम CodeBlocks को अपने सिस्टम में ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। बस हमें दो बातों का ध्यान रखना है। CodeBlocks को डाउनलोड करते समय हम सिर्फ CodeBlocks IDE download नहीं करेंगे, बल्कि हम वो CodeBlocks download करेंगे जिसमें CodeBlocks IDE के साथ MinGW compiler भी हो। दूसरा, हम CodeBlocks install करने के बाद उसको लॉन्च करने से पहले हम पाथ एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करेंगे। इस वीडियो में हमने सिंगल सी फाइल क्रिएट करके उसको बिल्ड और एग्जीक्यूट किया। इस वीडियो पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि CodeBlocks में प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करें, उसमें फाइल्स ऐड कैसे करें, डिलीट कैसे करें, प्रोजेक्ट ओपन क्लोज कैसे करें, मल्टीपल ओपन प्रोजेक्ट्स में से किसी एक प्रोजेक्ट को एक्टिवेट कैसे करें, एक्टिवेटेड प्रोजेक्ट में न्यू फाइल्स कैसे ऐड करें, फाइल्स को रीनेम कैसे करें। तो आप ये वीडियो देखिए और ये सभी डाउट्स क्लियर कर लीजिए। और अगर आप c Programming बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं तो आप इस C programming full course playlist को फॉलो कर सकते हैं। आप इस प्लेलिस्ट को सेव कर लीजिए क्योंकि मैं डेली एक न्यू c Programming वीडियो इसमें ऐड करती हूँ।